गोगा मेडी के कातिलों की तलाश में राजस्तान की पुलिस अलग-अलग राज्यों और शेहरों के खाक चान रही है लेकिन सवाल अब भी हत्याकांड की प्लानिंग पर क्या वज़य है ये समझ में नहीं आ रहा कि आखिरकार हत्याकांड हुआ क्यों इस बीच गोगा मेडी की पतनी सपना सुनी ने सुकदेव सिंग की हत्याकों लेकर बड़ा खुलासा किया है देखिए इस रिपोर्ट में गोगा मेडी की हत्याके बाद उनकी जिन्दिगी को लेकर अलग-अलग खुलासे हो रहे हैं जैसे वो अपने समाज के लिए काम करने के साथ साथ प्रॉपर्टी डिलिंग का भी काम करते थे वहीं अब उनकी निजी जिन्दगी को लेकर भी खुलासा हुआ है कहा जा रहा है कि उनकी एक नहींवल की तीन पत्निया हैं शीला शेखावत के बारे में तो सभी जानते हैं जो अपने पती के लिए इनसाफ की लड़ाई लड़ रही हैं और उनके अंतिम संसकार में भी शामिल हुई लेकिन खुद को सुखदेब सिंग की तीसरी पत्नी बताने वाली सपना सोनी ने खुलासा किया है कि हत्या वाले दिन वो गोगा मेरी के साथ घर में मौझूद थी और शूटर्स उनके सामने ही मिलने आए थे अलकि सपना सोनी ने गोगा मेरी पर गोली चलते हुए नहीं देखी लेकिन गोलियों के आवाज जरूर सुनी जिसको सुनकर वो दौड कर वेटिंग हॉल में पहुची मगर तब तक शूटर्स फरार हो चुके थे इतना ही नहीं सपना सोनी ने गोगा मेरी के हत्या के बाद समाज और परिवार के अंदर हो रही राजनीती का भी जिक्र किया उन्होंने मुझे दो मेने पहले ही बोल दिया था मेरे पती ने सुकदेव सिंग जी ने कि जिस दिन मैं मरूंगा ना उस दिन मेरे उपर राजनीती होगी मेरे घरवाले भी राजनीती करेंगे उन्होंने तो ये तक बोल रखा था तो आज ये बात सच हो गई उनके घरवा बताते रहेंगे, हर नई खबर की जानकारी आपको देते रहेंगे